प्रबु आज भी प्रबु परमेश्वर आप हमें आपके समुक में परमेश्वर आप लाए हैं इसके लिए दन्यवाद करते हैं परमेश्वर आज जो भी आपके शास्त्र के वच्छन सुनने वाले हैं परमेश्वर सारे लोगों को आपके ग्यान और बुद्धी से अब बर दीजिए ऐसा आप करने वाले हैं इसके लिए हम धन्यवाद करते हैं एशु मसी के नाम से मांगते हैं पिता आमेन उत्पती के किताब चत्तिसवा अत्याई एसाव जो एदोम भी कहलाता है उसकी यह वन्शावली हैं एसाव ने तो कनानी लड़कियां प्याह ली अर्ताथिती एलोन की बेटी आधा को और ओहोलिबा मा को जो अना की बेटी और हिबी सिबोन की नातिन थी फिर उसने इसमाईल की बेटी बासमत को भी जो नबायोत का बहिंती ब्याग लिया आधा ने एसाव के द्वारा एलिपच को और बासमत ने रुएल को जन्म दिया और अहुलिमाबा ने यूस और यालाम और कोरह को उत्पन किया एसाव के यही पुत्र कानान देश में उत् जब एसाव अपनी पत्नियों और बेटे बेटियों और गर के सब प्रानियों और अपनी बेड बकरी और गाय बैल आधी सब पशुओं निदान अपनी सारी संपती को जो उसने कनान देश में संशित की थी लेकर अपने बाई याकुप के पास से दुसरे देश को चला गया क्योंकि उनकी संपती इतनी हो गई थी की वे इकटे न रह सके और पशुओं की बहुत आयत के कारण उस देश में जहां वे परदेशी ओकर रहते थे वे समा न सके एसाव जो एदोम भी कहलाता है सेईर नामक पहाडी देश में रहने लगा सेईर नामक पहाडी देश में रहने वाले एदोमियों के मूल पुरुष एसाव की वनशावली यह है एसाव के पुत्रों के नाम यह है अर्तात एसाव की पत्नी आधा का पुत्र एलिपच और उसकी एसाव की पत्नी बासमत का पुत्र रुएल एलिपच के ए पुत्र अर्था तेमान, ओमार, सपो, गार्ताम और कनज एसाव के पुत्र एलिपच के तिमना नामक एक रकेल थी जिसने एलिपच के द्वारा अमलेक को जन्म दिया एसाव की पत्नी आदा के वन्ष में यही हुए रुवेल के ये पुत्र हुए अर्था नहत, जेरह, शम्मा और मिज्जा एसाव की पत्नी बास्मत के वन्ष में यही हुए ओहोलीबामा जो एसाव की पत्नी और सीबोन की नातीन और अन्ना की बेटी थी उसके ये पुत्र हुए अर्थात उसने एसाव के द्वारा यूस, यालाम और कोरह को जन्म दिया एसाव वन्षियों के अधिपती ये हुए अर्थात एसाव के जेटे एलिपज के वन्ष में से तेमान, अधिपती, ओमार अधिपती, सपो अधिपती, कनच अधिपती, कोरह अधिपती, गाताम अधिपती, अमालेक अधिपती एलिपज वन्षियों में से ये दों देश में ये ही अधिपती हुए और ये ही आदा के वन्ष में हुए एसाव के पुत्र रुएल के वन्ष में ये हुए अर्तात नहत अधिपती, जेरह अधिपती, शम्मा अधिपती, मिज्जा अधिपती रुएल वन्षियों में से एदों देश में से ही अधिपती हुए और ये ही एसाव की पत्नी बास्मत के वन्ष में हुए एसाव की पत्नी ओहली बामा के वन्ष में ये हुए अर्तात यूस अधिपती, यालाम अधिपती, कोरह अधिपती, अना की बेटी ओहली बामा जो एसाव की पत्नी थी उसके वन्ष में ये ही हुए एसाव जो एदोम भी कहलाता है उसके वन्ष एही है और उनके अधिपती भी यही हुए सेहिर जो होरी नामक जाती का था उसके ये पुत्र उस देश में पहले से रहते थे लोतान, सोबाल, सीबोन, आना, दिशोन, एसेर और दिशान एदोम देश में सेहिर के ये ही होरी जाती वाले अधिपती हुए लोतान के पुत्र होरी और हेमाम हुए और लोतान की बहिन तिमनाती सोबाल के ये पुत्र हुए आलवान, मानहत, एबाल, सपो और ओनाम सीबोन के ये पुत्र हुए अया और अना यह वही अन्ना है जिसको जंगल में अपने पिता सीबोन के गदों को चराते चराते गरम पानी के जरने मिले अन्ना के दिशोन नाम पुत्र हुआ और उसी अन्ना के ओहली बामा नामक बेटी हुई दिशोन के ये पुत्र हुए हेमदान, एशबान, इत्रान और करान एसेर के ये पुत्र हुए बिल्हान, जाबान और अकान दिशान के ये पुत्र हुए उस और अरान होरियों के अधिपती ये हुए लोतान अधिपती, सोबाल अधिपती, सीबोन अधिपती, अन्ना अधिपती दिशोन अधिपती, एसेर अधिपती, दिशान अधिपती, सेईर देश में होरी जाती वाले यही अधिपती हुए फिर जब इस्राइलियों पर किसी राजा ने राज्य न किया था तब भी एदोम के देश में ये राज्या हुए बोर के पुत्र बेला ने ये दोम में राज्य किया और उसकी राजदानी का नाम दिनहाबा है बेला के मरने पर बोस्त्रा निवासी जेरह का पुत्र योबाप उसके स्थान पर राजा हुआ योबाप के मरने पर तेमानियों के देश का निवाशी हुसाम उसके स्थान पर राजा हुआ फिर हुसाम के मरने पर बदद का पुत्र हदद उसके स्थान पर राजा हुआ यह वही है जिसने मिध्यानियों को मौाप के देश में मार लिया और उसकी राजदानी का नाम अबित है हदत के मरने पर मस्त्रे कावासी समला उसके स्तान पर राजा हुआ फिर समला के मरने पर साउल के महानद के तटवाले रहबोद नगर का था वह उसके स्तान पर राजा हुआ साउल के मरने पर अकबोर का पुत्र बालहनान उसके स्थान पर राजा हुआ और उसकी राजदानी का नाम पाउ है और उसकी पतनी का नाम महित बेल है और मेजाहब की नातीन और मत्रेद की बेटी थी एसा वन्शियों के अधिपतियों के कुलों और स्थानों के अनुशार उनके नाम ये है तिमना अधिपति, अलबा अधिपति, यतेत अधिपति ओहो लीबामा अधिपती, एला अधिपती, पिनोन अधिपती, कनच अधिपती, तेमान अधिपती, मिपसार अधिपती, मकदियेल अधिपती, इराम अधिपती, एदोम वन्शियों ने जो देश अपना कर लिया था, उनके निवास्तानों में उनके यही अधिपती हुए 22 अध्याई इशु फिर उनसे दुष्टानतों में कहने लगा स्वर्ग का राज्य उस राज्या के समान है जिसने अपने पुत्र का विवाह किया और उसने अपने दासों को बेजा की निमनतरीत लोगों को विवाह के बोज में बुलाए परंतु उन्होंने आना नह चाहा फि देको मैं बोज तयार कर चुका हूँ मेरे बैल और पले हुए पशु मारे गए हैं और सब कुछ तयार है विवाह के बोज में आओ परंतु वे अप उपेक्षा करके चल दिये कोई अपने केत को कोई अपने व्यापार को अन्य लोगों ने जो बच रहेते उसके दासों को पकड़ कर उनका अनादर किया और मार डाला तब राजा को क्रोध आया और उसने अपनी सेना बेचकर उन हतियारों का नाश किया और उनके नगर को फूग दिया तब उसने अपने दासों से कहा विवाह का बोज तो तयार है परंतु निम्नत्रीत लोग योग्य नहीं टहरे इसलिए चाउराहों पर जाओ और जितने लोग तुमें मिले सब को विवाह के बोज में बुला लाओ अतह उन दासों ने सडकों पर जाकर क्या बूरे क्या बले जितने मिले सब को इकटा किया और विवाह का गर अतितियों से बर्द गया जब राजा अतितियों को देखने बीतर आया तो उसने वहां एक मनुष्य को देखा जो विवाह का वस्तर नहीं पहने था उसने उससे पूछा हे मित्र तु विवाह का वस्तर पहने बिना यहां क्यों आ गया उसका मुह बंध हो गया तब राजान ने सेवकों से कहा इसके हाथ पाव बांद कर उससे बाहर पीसना होगा क्योंकि बुलाये हुए तो बहुत है परंतु चुने हुए तोड़े है तब फरिश्यों ने जाकर आपस में विचार किया कि उसको किस प्रकार बातों में फसाए अतह उनोंने अपने चेले को हेरोतियों के साथ उसके पास यह कहने को बेजा हे गुरू हम जानते हैं कि तू सच्चा है और फरमेश्वर का मार्क सच्चाई से सिखाता है और किसी की परवाह नहीं करता क्योंकि तू मनिश्यों का मूँ देखकर बाते नहीं करता इसलिए हमें बता तू क्या सोचता है कैसर को कर देना उचित है कि नहीं एश्यों ने उ उसके पास एक धिनार ले आए, उसने उनसे पूचा यह चाप और नाम किसका है, उन्होंने उससे कहा कैसर का, तब उसने उनसे कहा जो कैसर का है वह कैसर को, और जो परमेश्वर का है वह परमेश्वर को दो, यह सुनकर उन्होंने अच्चंबा किया और उसे चोड़ कर चले गए उसी दिन सदुकी जो कहते हैं कि मरे हुऊं का पुनरुस्तान है ही नहीं उसके पास आये और उससे पूछा हे गुरु मुसा ने कहा था कि यदि कोई पुरुष बिना संतान मर जाए तो उसका बाई उसकी पत्नी से विवाह करके अपने बाई के लिए वन्श उत्पन करे अब हमारे यहां साथ बाई ते पहला विवाह करके मर गया और संतान हाने के कारण अपनी पत्नी को अपने बाई के लिए चोड़ गया इसी प्रकार दूसरे और तिसरे ने भी किया और सातों तक यही हुआ सबके बाद यह श्त्री भी मर गई अतह जी उटने पर वह उन सातों में से किसकी पत्नी होगी क्योंकि वह सबकी पत्नी हो चुकी थी इश्यू ने उन्हें उत्तर दिया तुम पवित्र शास्त्र और परमेश्वर की सामर्थ नहीं जानते इस कारण बूल में पड़े हो परमेश्वर के दूतों के समान होंगे परन्तु मरेहों के जी उटने के विशय में क्या तुम ने यह वचन नहीं पड़ा जो परमेश्वर ने तुम से कहा मैं अब्राहाम का परमेश्वर और इसाहक का परमेश्वर और याकुब का परमेश्वर हूँ वह मरे हुऊं का नहीं परंतु झीवतों का परमेश्वर है यहाँ सुनकर लोग उसके उपदेश से चकित हुए जब फरिश्यों ने सुना कि येशु ने सदुकियों का मुह बंद कर दिया तो वे इकटे हुए उन में से एक व्यवस्ता पक ने उसे परक्वने के लिए उससे पूछा हे गुरु व्यवस्ता में कौन सी आग्या बड़ी है उसने उससे कहा तू परमेश्वर अपने प्रभु से अपने सारे मन और अपने सारे प्रान और अपनी सारी बुद्धी के साथ प्रेम रख बड़ी और मूख आग्या तो यही है और उसी के समान यह दूसरी भी है कि तू अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रख यही दो आग्याएं सारी व्यवस्ता और बविश्य दक्ताओं का आदार है जब फरिसी इकटे थे तो ईश्यू ने उनसे पूछा मसीह के विशे में तुम क्या सोचते हो वह किसका पुत्र है उन्होंने उससे कहा दावुद का उसने उनसे पूछा तो दावुद आत्मा में होकर उसे प्रभु क्यों कहता है प्रभु ने मेरे प्रभु से कहा मेरे दाही ने बैट जब तक की मैं तेरे बैरियों को तेरे पावों के नीचे न कर दू बला जब दावुद उसे प्रभु कहता है तो वह उसका पुत्र कैसे टहरा इसके उत्तर में कोई भी एक बात न कह सका उस दिन से किसी को फिर उससे कुछ पूछने का साहस न हुआ निती वचन तेविस्वा अध्याए जब तू किसी हाकिम के संग बोजन करने को बैटे तब इस बात को मन लगा कर सोचना की मेरे सामने कौन है और यदि तू अधिक काने वाला हो तो तोड़ा काकर भुका उठ जाना उसकी स्वादिष्ट बोजन वस्तुवों की लालसा न करना क्योंकि वह दोके का बोजन है दनी होने के लिए परिश्रम न करना अपनी समझ का बरोसा छोड़ना क्या तू अपनी दुष्टी पर वस्तुपर लगाएगा जो है ही नहीं वह उकाब पक्षी के समान पंक लगा कर नी संदेह आकाश की ओर उड़ जाता है जो दाह से देखता है उसकी रोटी न काना और न उसकी स्वादिष्ट बोजन वस्तुवों की लालसा करना क्योंकि जैसा वह अपने मन में विचार करता है वैसा वह आप है वह तुझसे कहता तो है कापी परंतु उसका मन तुझस लगा नहीं जो कवर तुने काया हो उसे उगलना पड़ेगा और तु अपनी मिटी बातों का फल कोएगा मुर्ग के सामने न बोलना नहीं तो वह तेरे बुद्धी के वचनों को तुझस जानेगा पुराने सीमाओं को न बढ़ाना और न अनातों के केत में गुसना क्योंक मुकदमा तेरे संग वही लड़ेगा अपना रिदैश सिक्षा की ओर और अपना कान ज्यान की बातों की ओर लगाना लड़के की थाडना न चोड़ना क्योंकि यदि तु उसको चड़ी से मारे तो वह न मरेगा तु उसको चड़ी से मार कर उसका प्रान अदलोग से तू पापियों के विशई में डाह न करना, दिन बर यहोवा का बै मानते रहना, क्योंकि अंत में फल होगा और तेरी आशा न तुटेगी, हे मेरे पुत्र तू सुनकर बुद्धिमान हो और अपना मन सूमार्ग में सीधा चला, दाकमदू के पीने वालों में न होना, न मास क अधिक काने वालों की संगती करना, क्योंकि पियकड और पेटू अपना बाग कोते हैं, और पिनक वाले को चितड़े पहनने पड़ते हैं, अपने जन्मने वाले पिता की सुनना, और जब तेरी माता बुड़ी हो जाए, तब भी उससे तुच्छ न जानना, सच्चाई को म मोल लेना, बेचना नहीं, और बुद्धी और सिक्षा और समझ को भी मोल लेना, दर्मी का पिता बहुत मगन होता है, और बुद्धी मान का जन देने वाला उसके कारण आननदीत होता है, तेरे कारण तेरे माता पिता आननदीत और तेरी जननी मगन हो, हे मेरे पुत्र अप पराइस्त्री सक्रे कुवे के समान है, वा डाकू के समान गात लगाती है, और बहुत से मनुष्यों को विश्वास गाती कर देती है, कौन कहता है हाई, कौन जगड़ते रगड़ते में फसता है, कौन बगबग करता है, किसके उकारन गाव होते है, किसकी आके लाल हो जाती है उनकी जो दाक मदू देर तक पीते हैं और जो मसाला मिला हुआ दाक मदू दूनने को जाते हैं जब दाक मदू लाल दिखाई देता है और कटोरे में उसका सुन्दर रंग होता है और जब वह दार के साथ उंडेला जाता है तब उसको न देखना क्योंकि अंत में वह सर्प के समान डसता है और कराईत के समान काटता है तु विचित्र वस्तुवे देखेगा और उल्टी सीधी बाते बकता रहेगा तु समुत्र के बीश लेटने वाला या मस्तुल के सीरे पर सोने वाले के समान रहेगा तु कहेगा कि मैंने मार तो काई परन्तु दुकित न हुआ मैं पीट तो गया परन्तु मुझे कुछ सुधी न थी मैं होश में कब आऊं मैं तो फिर मदीरा दूंडूंगा प्यारे पिता परमेश्वर आज भी परमेश्वर आपके शास्त्र के वच्चन को सुनने के लिए आपने मदद की है इसके लिए दन्यवाद करते है प्रबू आज भी परमेश्वर जिस प्रकार परमेश्वर दाकमदू के बारे में हमने देखा जो लोग परमेश्वर ये शास्त्र के वच्चन सुन रहे हैं अगर उनके परिवार में कोई ये दाक मदू पीने के बंदन में है तो उन्हें आज आप छुडा लेने वाले हैं इसके लिए हम दन्यवाद करते हैं प्रभू आज आपने आइसा की है इसके लिए दन्यवाद करते हैं इस शुमसी के नाम से मांगते हैं पिता आमेन गौड ब्लेस यू